Hey friends, welcome to my YouTube channel Kaizo Education. My name is Priyanka. Today's topic is idioms with letter B. Previous video में भी मैंने लेटर B पे ही बताए थे आपको, उसके आगे ये video है लेटर B पे जो बच गए थे हमारे idioms वो इस video में कवर करेंगे। सो let's start. और जिन्होंने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है मेरे चैनल को, प्लीज़ सब्सक्राइब करो नेक्स्ट वीडियोस को देखने के लिए। So let's start. First, first is bear the palm. Bear the palm meaning to win. इसका मतलब होता है टू विन, बाजी मारना, जीतना। अब यहाँ पे palm leaves were formerly used as symbols of victory, मतलब जो ताड़ के पत्ते होते हैं, पाम लीव्स होते हैं, उनको पहले जीत के प्रतीक के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता होता था। बियर द पाम मतलब जो पाम लीव्स हैं उनको मतलब जीत के प्रतीक के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता था। बट बियर द पाम का मतलब है टू विन, जीतना, बाजी मारना। मीनिंग है इसका जीतना हिंदी में। और for example, I heard that you might bear the palm at the science fair. मैंने सुना विज्ञान मेले साइंस फेयर में जीते हो। मैंने सुना है कि आप विज्ञान मेले में जीते हो। बियर द पाम का मतलब होता है जीतना, बाजी मारना। नेक्स्ट है beat about the bush. Beat about the bush मतलब फालतू की बातें करना, इरेलीवेंट टॉकिंग, जिसका कोई मतलब ही नहीं है वो बातें करना, इधर उधर की बातें करना। For example, will you please stop beating about the bush and get to the point. कृपा करके आप इधर उधर की बातें छोड़ेंगे और सीधा पॉइंट पे आएंगे कि आपको क्या चाहिए, क्या बात करनी है। मतलब इधर उधर की हेर फेर ना करो, इधर उधर की बातें ना करो, कम टू द पॉइंट, अपने पॉइंट पे आओ, आपको क्या बात करनी है या क्या चाहिए। नेक्स्ट है बिफोर लॉन्ग। बिफोर लॉन्ग इसका मतलब होता है सून, जल्दी ही, जल्द ही, मतलब किसी से जल्द मिलना हो तो before long. For example, she should be back here before long, मतलब वो यहाँ पे आ जाएगी या आएगी या आनी चाहिए, जल्दी ही वो आ जाएगी, सून वो यहाँ जल्दी ही आ जाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास beyond the shadow of a doubt. Beyond the shadow of a doubt meaning if you know or believe something beyond a shadow of a doubt, you are certain that it is true. मतलब इसका मतलब क्या है, यदि आप संदेह में हो, यदि आप किसी मतलब डाउट में हो कि तो मतलब इसका beyond the shadow of a doubt का मतलब है कि आप किसी संदेह से परे हो, कि आपको इस पे कोई भी डाउट नहीं है, मतलब आप इस पे पूरी तरह विश्वास कर सकते हो। संदेह से परे मतलब कोई भी डाउट नहीं है, ये निश्चित है कि ये सच है, मतलब ये है ही। If you know or believe something beyond the shadow of a doubt you are certain that it is true. मतलब अगर यदि आप संदेह की छाया से परे कुछ जानते हैं या मानते हैं तो आप निश्चित हैं कि ये सच है, मतलब वो ट्रू है। For example, the government has clarified beyond a shadow of a doubt that the people who have been evading taxes so far will be caught very soon. सरकार ने बिना किसी संदेह के स्पष्ट कर दिया है कि अब तक जो लोग टैक्स टैक्स की चोरी करते रहे हैं वे बहुत जल्द ही पकड़े जाएँगे। मतलब कोई डाउट नहीं है इसमें, क्लियर है। अब नेक्स्ट है हमारे पास bids fair. Bids fair meaning to appear likely, संभावना दिखाई देना कि ये हो सकता है। मतलब इस बिड्स फेयर का मतलब है कि ये हो सकता है, किसी की किस कुछ होने की संभावना। For example, her grades are good enough that she bids fair to get into that excellent high school. मतलब उसके जो ग्रेड्स हैं वो अच्छे हैं, मतलब इतने अच्छे हैं कि उसको क्या हाई स्कूल में एक अच्छे स्कूल में एडमिशन मिल सकता है, वो अच्छे स्कूल में जा सकती है। मतलब इसका क्या है कि उसके जो ग्रेड्स हैं वो बहुत अच्छे हैं कि उसको अच्छे स्कूल में एडमिशन मिलने की संभावना है, ये हो सकता है। नेक्स्ट है हमारे पास black and blue. Black and blue meaning bruised और इधर फिजिकली और इमोशनली और टू बीट मर्सीलेसली, मीनिंग चमड़ी उधेड़ना और शारीरिक रूप से या भावनात्मक रूप से गहरी चोट पहुंचाना। मतलब किसी को बहुत बेरहमी से पीटना या उसको फिजिकली बहुत मारना, वो होता है black and blue. For example, he was beaten up black and blue but still does not understand how bad this company can become for him. मतलब वो बहुत बुरी तरह से पीटा गया, मतलब उसको इतना भी नहीं पता था कि इस ये कंपनी उसके लिए कितनी बुरी हो सकती है। इस कंपनी में वो बहुत बुरी तरह से पीटा गया। नेक्स्ट है, यहाँ पे अब मैंने आपको बताया था कि मेंटली भी यहाँ पे ये जो इसकी ब्लैक एंड ब्लू का एग्जांपल है, मेंटली भी और फिजिकली भी मार सकते हैं। अब यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल दी है ये मेंटली मेंटली उसको इतना टॉर्चर किया गया कि उसको नहीं पता था कि ये कंपनी उसके लिए कितनी बुरी हो सकती है, क्योंकि किसी कंपनी में तो मार सकते नहीं है, मेंटली ही हैरास कर सकते हैं, मेंटली टॉर्चर उसको बहुत किया गया। अब नेक्स्ट है हमारे पास blood is thicker than water. Blood is thicker than water meaning the family bond is closer than anyone else, anything else. अब यहाँ पे इसका मतलब है कि पराया पराया होता है और अपना अपना ही होता है। अब हम लोग बोल देते हैं कि पराया पराया ही होता है और अपना अपना ही होता है। For example, when my best friend and my brother got in a fight, I had to help my brother. Blood is thicker than water. जब मेरे बेस्ट फ्रेंड और मेरे ब्रदर के बीच में फ़ाइट हुई तब मैंने अपने भाई की हेल्प करी। क्यों? क्योंकि पराया पराया होता है और अपना अपना होता है। Blood is thicker than water. Next है blow up. Blow up meaning suddenly became angry, अचानक क्रोधित हो जाना, छोटी सी बात पे ही गुस्सा आ जाना, blow up. For example, don't blow up at me, I didn't make that mistake. मुझ पे गुस्सा मत करो, मैंने ये मिस्टेक नहीं की है, मैंने ये गलती नहीं की है। नेक्स्ट है blue in the face. Blue in the face meaning extremely angry, frustrated, annoyed, embarrassed और अपसेट। मतलब बहुत ज़्यादा क्रोधित या फ्रस्ट्रेट होना या किसी पे गुस्सा करना या एम्बेरेस फील करना या दुखी होना, उसका मतलब होता है blue in the face. Blue in the face, बेहद क्रोधित। For example, you can argue until you are blue in the face but I refuse to go. मतलब आ, हम आ, आपने मेरे साथ बहस की जब तक आपको गुस्सा ना आ जाए, बट मेरे को नहीं जाना था, मैंने जाने से मना कर दिया। नेक्स्ट है bought the farm. Bought the farm meaning to die particularly in an accident और मिलिट्री एक्शन। मरना मतलब खात्मा हो जाना, किसमें, या तो एक्सीडेंट में या मिलिट्री एक्शन, मतलब या कोई टेररिस्ट का अटैक हुआ उसमें अंत हो जाना। Bought the farm. For example, he bought the farm on that last patrol with the terrorist. मतलब वो अं, उसका अंत हो गया टेररिस्ट से लड़ते।
Boil down to something. Boil down to something meaning be summarised, मतलब इन शॉर्ट फॉर्म में बट क्लियर फॉर्म में, छोटा हो लेकिन मतलब वाला हो, संक्षेप में, be summarised. For example, the reason that we could not go on a holiday boiled down to the fact that we did not have enough money. हमारे छुट्टी पर जाने का कारण ये है कि हमारे पास पर्याप्त पैसे नहीं हैं, हमारे पास पैसे नहीं हैं। उसका सिर्फ छोटा सा हमारे पिकनिक जाने का या हॉलीडे जाने का, हम क्यों नहीं जा पाए, उसका छोटा सा रीज़न ये है कि हमारे पास पैसे नहीं हैं। नेक्स्ट है bury the hatchet. Bury the hatchet meaning cease fighting और मेक पीस, झगड़ा ख़त्म करना। बरी द हैचेट, झगड़ा ख़त्म करना। For example, toward the end of the year the roommates finally decided to bury the hatchet. मतलब साल के अंत में रूममेट्स ने सोचा, मतलब उन्होंने डिसाइड किया कि हम झगड़ा ख़त्म कर देंगे। Bury the hatchet, decided to bury the hatchet. Next है हमारे पास by long odds. By long odds meaning most decidedly, निसंदेह, मतलब मोस्ट डिसाइडेडली मतलब कोई शक नहीं, हमने डिसाइड कर लिया है मतलब कर लिया है, निसंदेह। For example, she is by long odds the greatest of living mathematics mathematicians. निसंदेह वे जीवित जो जीवित जो गणित गणित जो पढ़ाते हैं मैथमेटिशियंस हैं में सबसे महान हैं, निसंदेह वो सबसे महान हैं। नेक्स्ट है by fair or foul means by fits and starts और by hook and by crook. इनका सेम ही मतलब है, by all means in any way, मतलब कि जो मन, आ, किसी भी विधि से, चाहे गलत या सही, बाय हुक और बाय क्रुक, मतलब मेरे को यहाँ सही रास्ता पकड़ना है या गलत रास्ता पकड़ना है, मुझे ये काम करना ही करना है। बाय हुक और बाय क्रुक मुझे ये काम करना ही है। For example, the minister wants to win the seat by fair or foul means. Minister अपनी सीट जीतना चाहता है बाय फेयर और जैसे भी, मतलब उसको चाहे गलत रास्ता अपनाना पड़े या सही रास्ता अपनाना पड़े, उसको जीतना ही जीतना है। नेक्स्ट है हमारे पास break a leg. Break a leg, a superstitious way to say good luck without saying good luck but rather the opposite. इसका मतलब होता है भाग्य तुम्हारे साथ हो। ब्रेक अ लेग मतलब you have to do it, break a leg. मैं आपको ये काम करना ही है, भाग्य तुम्हारे साथ है। Break a leg. For example, Dennis family told him to break a leg right before he went upon stage. मतलब डेनिस की फैमिली ने फैमिली ने उसको बोला कि भाग्य तुम्हारे साथ है, ब्रेक अ लेग, भाग्य तुम्हारे साथ है, जब वो स्टेज पे उसके स्टेज पे आने से पहले डेनिस की फैमिली ने, ने उसको ऐसा बोला। I hope जो भी मैं करवा रही हूँ आपको क्लियर हो रहा है। नेक्स्ट है break even. Break even meaning of a financial enterprise to neither gain profit nor incur debt, to earn and spend money in equal amounts. इसका मतलब है कि हानि रहित व्यापार करना, मतलब जो भी आप बिजनेस कर रहे हो सोच समझ के करना, बिना नुकसान के, सोच समझ के। For example, our company was able to break even after only six months of operation. मतलब हमारी कंपनी ने हानि रहित व्यापार किया सिर्फ सिक्स मंथ्स के, मतलब जो भी छः मंथ्स में हमारी कंपनी ने हानि रह-, रहित जो भी बिजनेस किया वो सिक्स मंथ्स में किया, मतलब हमारी कंपनी को कोई नुकसान नहीं हुआ। नेक्स्ट है break in. Break in meaning to force entry into something, often a building, और to interrupt someone और समथिंग और इंटरप्ट टू स्पीक। मतलब ज़बरदस्ती घुसना, घुस पड़ना किसी की बात में या किसी के घर में या किसी की लाइफ में ज़बरदस्ती घुसना। For example, they called the police as soon as they heard someone break in downstair. मतलब उसने पुलिस, उन्होंने पुलिस को कॉल किया जब उन्होंने सुना कि कोई डाउनस्टेयर में घुस चुका है, ज़बरदस्ती घुस चुका है। नेक्स्ट है ब्रेक ऑफ और break something up. Break off और break something up meaning stop speaking, to stop और एंड सडनली और कॉज समथिंग। इसका मतलब है ब्रेक ऑफ और ब्रेक समथिंग अप का मतलब है बातचीत बंद कर देना या अचानक रोक, रोक देना। मतलब बातचीत एकदम बंद कर देना या ब-, अम, पूरी तरह बंद कर देना या अचानक रोक देना। For example, India resume talks with Pakistan after long break off. मतलब इंडिया ने पाकिस्तान के साथ बात करना स्टार्ट कर दिया बड़ी, अ, देर के बाद। मतलब उनकी बातचीत बंद थी तो बड़ी बातचीत, बड़ी देर उन्होंने बातचीत नहीं की। आफ्टर that उन्होंने पाकिस्तान से बात करना स्टार्ट कर दी। ब्रेकआउट, नेक्स्ट है ब्रेकआउट। एस्केप, इसका मतलब होता है भाग निकलना। एस्केप होता है भागना, भाग निकलना। For example, the convicts plotted to break out of prison. The convicts plotted to break out of prison. For example, इसका मतलब है दोषियों ने जेल से बाहर निकलने की साजिश रची।
नेक्स्ट है break the ice. Break the ice meaning do or say something to relieve tension or get the conversation going in a straight strained situation or when strangers meet. Break the ice का मतलब होता है चुप्पी तोड़ना या विवाद हल करना। चुप्पी मतलब आप चुप हो, एकदम आप बोल पड़ते हो। चुप्पी तोड़ना या विवाद हल करना, जो भी प्रॉब्लम हो रही है किसी में उसको सॉल्व करना, लड़ाई को सॉल्व करना, वो होता है break the ice. For example, अब इसकी एग्जाम्पल है, everybody at the meeting already knows each other, so let's not have one of this corny exercises to break the ice. अब जो मीटिंग में हर कोई था वो एक दूसरे को जानता था, तो अपनी जो let's not have one of those corny exercise to break the ice, मतलब अपनी ये चुप्पी तोड़ो, इस बात को, इस विवाद को हल करो, ये जो भी आप झगड़ा वगैरह कर रहे हो। अगर आज की वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करो, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। ऐसे ही मैं आपके सामने और वीडियोस लाती जाऊंगी। सो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.